चिकन को लंबे आकार में काट कर रख दे। अब एक कटोरे में लाल मिर्च पाउडर, काली मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, मिर्च पेस्ट, अदरक लहसुन पेस्ट, कॉर्नफ्लोर, अंडा डालकर मिलाए। अब इसमें चिकन के टुकड़े डालकर मिलाए और सोया सॉस डालकर मिलाए और एक से दो घंटा फ्रीज में रख दे। अब शीट्स ले, उसे बीच में से काटकर दो भाग करे और अब एक भाग को लेकर लंबे आकार में काटकर प्लेट में रखे और अब ऊपर से कॉर्नफ्लोर डालकर मिलाए। अब मैरिनेट किया हुआ चिकन ले और कटी हुई पट्टी ऊपर से लगाए, दिखाए गए अनुसार। अब तेल को गर्म करें और बनाए गए चिकन स्टिक को धीमी आंच पर तले सुनहरा होने तक। क्रिस्पी क्रिस्पी चिकन बनकर तैयार है।